आप प्रोग्राम ना प्रायो जग छे नीलकंट पतंग होटल नवस्काद रश्राप गिदर आती थी मां फरियक वर आपनू सवागाच छे अती थी यह लेवो कारेकरम के जे कारेकरम मां विशिष्ट व्यक्तितों साथे आपनी मुलाकात करेवेश ने वातों करिये छे अंतरन के अज हमारी साथे खरेकर पार आती थी यह हैं के जिमां बोलका माला सो हुए तो बहु गम एंन्य बहु उच्छाल एवा लोको होई छे जने बोलुअ गमतु हो值 अन्य काम पंट मले बोलवानू के इंटेलेक्शल के लंडेड औन्य साथे साथे लोको साथे जोड़ायला एवानेता कॉंगरेसना स्पॉक्स परसन डॉक्टर शकील अहमद शकील जी अपका स्वागय थे कारे करूए शकील जी सबसे बहला तो पुछना जाओंगा डॉक्टर नवस पकड़ते पकड़ते हिंदुस्तान के लोगों की तकलीफे क्या होती है कैसे उसका इलाज ढूंडा जाए उसकी नवस पकड़ने का धंदा अपने ढूंदी या रादर, sorry to say यह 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 चूजन प्रफेशन अफ पॉलिटिक्स नव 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 नव, how you entered? Of course I belong to a traditional political family my grandfather was a freedom fighter and he was a Malay in 19, Congress a Malay in 1935-37 after his death in 1948 he died at a comparatively young age my father became a Malay and remained a Malay and Deputy Speaker of Bihar for 28 long years he was in politics out of which for 23 years he was a Malay there in Bihar for 7 years he was Deputy Speaker of Bihar Legislative Assembly so after his somewhat premature death in 1981 I was doing my house job house surgeonship and after completion of house surgeonship of course I was also inclined to join politics and people close to him after his death my father's death they literally forced me of course I was also somewhat willing to join to keep that family but where the people और वो बरे पुराने जमीदार परिवार के थे बहुत जादा जमीन थी, तो वो कहते थे मुझे को तो इतनी जमीन थी जो मैंने बेच ली और मैंने पॉलिटिक्स किया, मेरे बच्चों को क्या मिलेगा जो ये पॉलिटिक्स करेंगे और फिर अम पाच बाई हैं पटवारा हो होगा ये लेकिन पिता से हम लोगों का जरा बहुत अदब मानते थे तो उनके सामने खुल के बात नहीं करते थे, मगर पता नहीं क्या हुआ, मैं हाउस जोब कर ही रहा था, एक दिन उन्होंने मुझसे ऐसी ही मैं घर में था, उनमें पूछा तुम्हारा क्या प्रोग्राम है, तो मैंने कहा कि मैं पूरी हुछ जोब खatm करने के बाद बद्री करने संद सब्सक्राइब चला जाओंगा, तो उन्होंने कहा कि नहीं तुम्हारे बारे में सुनते हैं कि तुम Meowth करना चाहते हो, तुम चाहो तो करो, तुम करловें एंग, for the first and last time we discussed this issue, after two months he expired. So that one sentence of his एक उनका जो वाक्य था कि तुम तुम्हारे बारे में सुनते हैं कि तुम पॉलिटिक्स करना चाहते हो तुम चाहो तो करो तुम कर लोगे तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा moral boosting था और after his death मैंने पहले कहा कि हम भी थोड़ा हमको विरुची थी और उनके जो नजदीक के लोग थे चुके बावा थे दादा जिनको कहते हैं वो थे फादर थे लगफ़क 26 साल मुझको भी हो गया यहां यहां पुछना चाहूंगा आपने बहुत specific word एक यूस किया कि हमारे दादा ने त्याग बहुत किया politics के लिए बहुत त्याग किया मेरा सीधा सवाल त्याग की बात आती है politicians त्याग के बारे में बात भी करते है what do you feel की common people क्या इसको accept कर लेता है क्योंकि आज की तारिक में शायद त्याग की बात करना यह within house, within forum यह अच्छा लगता है यह word भी अच्छा लगता है लेकिन common men में अगर जाएंगे तो शायद यह सूर उठता है कि त्याग की बात करते है लेकिन त्याग होता नहीं है political community के बारे में बात करा हूँ लेकिए मैं इससे सहमत नहीं हूँ कुछ लोगों के वजह से सारे लोगों को कोई बदनाम कर दे यह उचित नहीं है यह बात सही है कि politics में जीवन के हर एक तरह से विभाग जो है उसमें जो moral values का deterioration हुआ है और politics तो देश की politicians जो होते हैं वो देश की जनता के परतिनिदी होते हैं और वहां भी deterioration हुआ है politician चुके लोगों की आँख में रहता है सामने रहता है media उनके बारे में लिखता है अख़वार उनके बारे में लिखता है TV channels उनके बारे में discussion करते हैं लोग आपस में उनके बारे में बात करते हैं क्योंकि वो public से direct attach रहता है मगर एक बात आप गौर कीजिए कि हमारी ये दुखत इस्थिती है मगर हमको आपको इस बात को सुईकार करना चाहिए कि politician अगर correct है या वो लोगों के अपे च्छाओं पर खरा नहीं उतरता है तो और bureaucratic की भी आज के वही बात हो रही है जुरी शरी में कह दिया हमारे सुप्रीम कोट ने एक हाई कोट के बारे में कि वो रॉटन है और एक PFS कैम में 32 जजों के नाम आ गए नीरा राडिया टेम्स में हमारे पूरे जो मीडिया के लोग है उन पर आचेफ हो गया तो समाज का कोई अंग बचा नहीं है सभाविक रूप से जो जनपरतिनी दी है वो लोगों के पास रहते हैं मैं एक सवाल बड़ाबर पूचता हूँ और अपे शायदा होती है क्योंकि decision making position पे politicians होते है तो शायद अगर सब लोगों को हम बता है कि हम बुरे नहीं है ये भी बुरा है, ये भी बुरा है, ये भी बुरा है मेरे जिस सबसे ये पल्ला जाडने वाला कहीं नहीं, ये सच्चाई वास्तविक्ता है इसको सुईकार करने की जबुद है और अगर politician गरवर है जिम्मेदार कहला सकते हैं लेकिन जुरी शेरी में अगर गरवरी है उसको कौन वोट से बदलेगा? अगर मीडिया में गरवरी है और टीवी चैनलों में और प्रिंट मीडिया में गरवरी है तो उसको कौन वोट से बदला जाएगा? जो एक बात सही है और इसमें जन्ता की थोड़ी जिमेदारी है कि आप जब चुनते हैं, आप ज़र्णिस नहीं चुन सकते हैं, आप ज़र्ज नहीं चुन सकते हैं, आप पॉलिटीशन को चुन सकते हैं, आप ही के मुहर लगाने के बाद वो MP, MLA बनता है, मिनिस्टर बनता है, तो उसको चुन हीरता से विचार करना पड़ेगा आप अगर चुनाओं में भरस्त लोगों को वोट देंगे और ये उमीद करेंगे कि वो एसमली और पार्लामेंट में जाके सक्तेवादी हरिश्चद्र हो जाए तो यह संभब नहीं है इसी इसी बात पर बात करेंगे तो वक्त हुआ है आपने अपील करी रहा चे विशे निवातों करिश्वेक नानगरा विरामबाद विरामबाद फरीयकवा सौगत शापनों कारेकरम अती थीमा शकील एहमद जी साथे निवात अगर जलाई शकील आपने बताया कि लोगों को सोचना चाहिए वोट देते वक्त कि किसके हाथ में बागडोर दे रहे हैं अपने नगर की अपने वार्ड की अपने राज्य की या तो इस देश की लेकिन बात यहीं पर आके अटकती है कि पॉलिटिशन कहते है कि आप सही नहीं चूनते लेकिन लोगों के सामने आप्शन भी शायद चून चून के पॉलिटिकल पार्टी भी रखती है और मेरे इसाब से इसमें भी आप एग्रिड करेंगे कि कास्ट फेक्टर भी काम में आता है वोट लेने की क्षमता बाई हूक बाई क्रूक वो भी देखा जाता है क्योंकि अल्टिमेटली वार है जीतना तो ही तो लोगों के पास आप्शन ही नहीं रहेगा तो हाव दे आर ही असपष्ट है कि राजनितिक धल इस बात का ध्यान रखते हैं कि कौन हमारा मजबूत कैंडिडेट है जात और ब्रादरी का ख्यार लखा जाता है धर्मूल और गोत्र का ख्यार लखते हैं राजनितिक धल लेकिन यह क्यों रखते हैं इसलिए कि जनता इसी पर वोट देत बनाया कि यह माहुल बनाया कि इसने सब्सक्राइब ने बनाया लेकिन अगर जनता इस्टिक्ट रहेगी कि हम देखिए एक बात समझ लिजी कोई सड़क ऐसी कोई नेता नहीं बना सकता है जिस पर सिर्फ एक जात और एक धर्म का आदमी चले कोई नेता ऐसे अस्पताल नहीं सिर्फ एक जात और एक धर्म के लोगों का इलाज हो सके कोई नेता ऐसी बिजली नहीं जलवा सकता है जिसकी रोशनिक की सिर्फ एक धर्म और एक जात के लोगों को मिले पॉलिटीशन्स का या जो जन पड़ती ने दिये हैं उनका यहीं काम है लेकिन इसको चुनते वक्त म अगर आप इस पर ध्यान देने लगेंगे उसके और अगर राजनितिक दल पांच राजनितिक दल हैं और पांचों ने गलत कैंडिडेट खड़ा किया है जनता को इतनी शक्ती है और सैकलों जगों में लोगों निर्दलिय को जिदाया है और अगर आप इस पर फैसला करने लगेंगे देखिए जनता जैसा चाहती है पॉलिटिकल दल वैसा ही करते हैं यहां मैं सीधा लेके आता हूँ आपको इजिप्त वाली बात बहुत अभ्यास आपने किया होगा यह पूरे इंटरनेशनल सिनेरियों पे एक माहोल बना है लोग चाहे आपने बताए कि लोग च अगर उनको लगता है कि पानी सर के उपर जा रहा है आएं टॉकिग बाउट इंटरेशन रेट एंड एवरीटिंग देखिए बिलकुल एजिप्ट की जनता बधाय के पातर है इतने दिन हो गए इतने एक तरह से विरोधी अटैक के बाद भी वो अंदोलन हिंसक नहीं हुआ लेकिन एजिप्ट की तुलना या दूसरे जो देश हैं जहां जनतंतर नहीं है एजिप्ट में जनतंतर नहीं है हमारे यहां जनतंतर ह और एजिप्ट की इस्थिती यहां बनने की आवशकता नहीं है अगर किसी सरकार को लगा है के सरकार के बारे में यह गया है मैसेज कि यह जनता के हिट की नहीं है और जनता उसके खलाफ हुई है तो सारी मजबूत से मजबूत सरकारें बदल दी गई है इस देश में इस देश में आप गोर कीजिए 1977 में अमर्जनसी के बाद अमर्जनसी के दौरान कॉंग्रेस का साशन इंद्रा जी का नितुरित बहुत ये था लेकिन एक भरम की स्थिती पैदा हुई देश में एक माहौल बना कुछ सही कुछ गलत कुछ अफ़ा है और लेकिन देश की जनता ने चाहा तो इंद्रा जी जैसी सशक्त मुख परधान मंत्री का साशन चला गया वो खुद चुनाओ हुआ गई उनके पुत्र संजय गान्थी जी चुनाओ हुआ गई ये बाद सही है कि दो ही साल के बार जनता को हुआ कि हमको गुमरा किया गया और फैर इंद्रा जी को इस देश की जनता ने प्रधान मंत्री बना दिया यही जन तंतर की शक्ती है कि यहां और यही सबसे बड़ी खुबी है इस देश की और दुनिया जो पर संशा करती है भारत की कि यहां जनतलनता है आज हमसे लोग नाराज हैंगे लोग पांस साल के लिए अपना परतिनिदी चुनते हैं और अगर उनको लग गया बीच में कि हमने गलत परतिनिदी चुन दिया तो उनको पूरा मौका मिलता है आगे वाले और चुनाओ आयोग ने इस देश के समय के साथ अपनी जो मजबूती है अपनी जो निश्पक्स्ता है वो दिखाई है और बड़ी-बड़ी सरकारें बदलती चाती है शकिल जी लोगों से अपक्सा बहुत रखते है पॉलिटिशियन्स लोगों को ये करना चीए लोगों को ये करना चीए लोगों को ये करना चीए लेकिन क्या आपको लगता है कि ग्राउंड से जुड़े हुए नेता की बहुत कमी है आज लोगों को अपना नेता लगे ऐसे नेता का नाम आप जैसे सीनियर लिडर्स को भी मैं पूछूंगा तो भी शायद एक दो तीम उससे ज्यादा मुँपे नहीं आएंगे क्या लोगों से अंतर पॉलिटिकल पार्टी के टॉप लिडर्स का धीरे धीरे बढ़ता गया है यह मैं जमीनी हकीकत आपके मुझसे क्योंकि सही बयान आप बहुत पर्ष्ट दोर पे अपने खैलाद रखने वाले हो और जो है वही आप बोलते हो क्या आप मानते हैं नहीं देखिए यह बात सही है कि पिछले दस बारा सालों में या बीस पचीस सालों में मैं कह सकता हूँ कि जनता और नेता के बीच की दूरी वैसी नहीं है जो पहले थी उसके अक कारण है कि आजादी के पहले की जो लीडर्शिप की पिड़ी थी जो बात तक बहुत बीस बाई सालों बात तक आजादी के आई उन्हों ने और जनता ने एक साथ संगर्श किया था अंग्रेजों के खिलाब common factor में कंधे से कंधा मिलाके बड़े से बड़े इस देश के नेता ने और आम जनता ने मिलके ये वो किया था आजादी के बास से जब सिलसला शुरू हुआ लीरशिब का तो जब तक वो पीड़ी रही उस पीड़ी के लोग रहे जोने संगर्श में जनता के साथ कंधे से कंधा मिलाके काम किया था वो रास्ता निपता रहा मगर धीरे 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 जो बात की प्यूरियू में, बहुत से आसे लोग आए, जो शुकर संगर्श्द, उन्होंने नहीं किया, संगर्श करने का, बाहुल भी नेमन उनका नहीं मिला खाए। तो वो दूरी बढ़ी थी, लेकिन फिर भी, आज भी जनतंत्र जहां है, और जिस भी मुख्या को, प्रधान को, एमेले को, इम्पी को, ये है कि हमको पुनह जीत के आना है, उसको कोई दूसरा विकल्प नहीं है, सवाय इसके कि वो अपनी जनता के पास जाए, लेकिन लेकिन इसके सामने, इसी पहलू को हम पकड़े, अगर इसी सवाल को, इसी बात को हम पकड़े, तो राष्ट्रिय नेता, यानि राष्ट्रिय फलक पे जिस नेता अपनी एक इमेज बना दी है, या तो बना रहे है, उसके सामने, डिजनल पार्टी के लीडर्स है, टॉप लीडर्स शायद उनकी जमीनी पकड ज्यादा है और ये बात दो मेंस्ट्रिम में जो भी पॉलिटिकल पार्टी है भारती जंदा पार्टी और आपकी कॉंग्रेस ये दोनों शायद इससे परेशान है या तो फिर मैं अच्छे लबसों में कहूं तो शायद वो इतना जूटा नहीं पाईए जितना रिजिनल पार्टी अपने प्रदेश में लोगों के साथ तालमेल जूटा पाईए अपनी फेवर में कर पाईए वाट बेंक ये ये शायद अगें चिंता का वीश है जो आपके विदिन पार्टी भी ये डिस्कुसन कही पर हुआ है हाँ नहीं देखिए जो रिजिनल एस्पारेशन है जो छित्रिये कुछ हाकान चाये है उनको पूरा करने के लिए उजनता की भावना है उसको छित्रिये पार्टियां अपने फाज़े के लिए स्तामाल करती है लेकिन जैसे जैसे जनता को ये रियलाइज होता है कि साहब ये जो छित्रिये एस्पारेशन है ये इस से हमारी पूरी नहीं हो सकती है और इसने हमारा को हमको एक्स्पॉलाइट किया है हमारा भावनात्मक दोहन और शोशन किया है तो फिर जन्ता जो मेन स्ट्रीम की पार्टियां है जो रास्ट्रिय पार्टियां है उनकी तरफ लोटती है आप यह करेंगे अभी कुछ चुनाओं होने वाले हैं आप देखेंगे कि बंगाल मैं सी पीम को एक तरह से छे पार्टिय नहीं कोँगा उनका और इंडिया आउटलूक है लेकिन उसके सामने हथियार के तोर पर कॉंग्रेस नग छेत्रिय पार्टि कोई सामने रख लिया था नितीश कुमार जी ने और भाजपा में नेशनल पाटी ने गिर के समझहुता खरके, or नितीश कुमार जी क्या है, अगर भाज़न में बीहार नहीं जाने दिया, यह क्या है. तो election में अगर वो देखते हैं कि हमको उससे फाइदा है, तो लोग करते हैं क्योंकि election में जनता जिस मुद्दे पे वोट दे दिया, वही मैंने शुरू में कहा, कि जनता जिन मुद्दों पे वोट देती है, politicians उसी को आगे करने की कोशिश करते हैं, अगर जनता development पे वोट दे अगर जनता इमानदारी पे वोट देने लगे, अगर जनता ये कहने लगे कि नहीं किसी पार्टी का आदमी हो, पांच पार्टी आएं, पांचों के उमिद्वार ख़राद हैं, ये छठा निर्दली जो है, जिसको हम खड़ा करेंगे, यही इमानदार हैं, इसी को भोट दे हैं, तो सही चुने, और हीरो वर्षिप, जो भढ़काने की बात करें, हर महले में कुछ लोग होते हैं, जो भढ़काने की बात करते हैं, बैकाने की बात करते हैं, और हर महले में, हर वार्ड में कुछ लोग होते हैं, जो उर्दू का शब्द है, इतिदाल पसंद, या जो म प्रिज़ बूज के सोज समझ के फैसला लेने की बात करते हैं वो भी उपलब्ध हैं आप पर डिपेंड करता है कि आप किस के साथ जाते हैं और जब भी कोई सोज समझ के फैसला लेने की बात करें क्योंकि वोट इतनी आसान चीज नहीं है आप 5 साल के लिए आपका भविश आपके बच्चों कब हम कह सकते हैं कि भवेश भगवान बनाता है ये है लेकिन जो इंफ्राइस्ट्रक्चर है जमीन का भगवान काम लेता है किसी से जलपरती निदी बनने का किसी के पिसमत में लिखा है और फैसला आपके हाथ में दे दिया है भगवान ने, खदाने, अल्हाने, तो उस फैसले को लिखते वक्त, उस वेकती के चलितर को, उस वेकती के काजकलाप को, निश्चित रूप से दिमाग में रख़े। Spokes Person बनना कठीन बात होती है क्योंकि क्योंकि किसी ने बोल दिया किसी ने कर लिया अब कहीं लिपाबोजी करने का काम आ जाता है प्रवक्ता के सर पे और बतलब यह एक बहुत कठीन है कि हमने कुछ किया नहीं अभी बचाने के लिए चलो डेमेज कंट्रोल के लिए तो कई बार कई बार किसी को बचाते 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 कहीं ऐसा होता है कि अरे यार शकिल जी सोचो तो सही कई एक बार बैठके कितना बोल दिया किसके बारे में और कितना जूट भी बोलना पड़ा किसी को बचाने के लिए यह स्पोक्स परसन का का मेरे इसाब से इस डिफिकल्ट टास्क और उसमें बहुती सोबर, कुल माइंडेड और इंटेलेक्चिल्टी जिसमें है शायद उसी को सोपा जाता है इस तारिप के साथ साथ ऐसे गुन भी जुड़े हुए कि सिफत से बहुत प्यार से कोई चीज गलत भी बोल नी है तो वो भी जो बोल सके मेरे इसाब से इस अब से इस पेशल वर्ची आप एड़ी स्पोक्स परसन, what do you feel? It's true, it's a very difficult job but you have to keep a balance between the party and the government and you have to discuss things with the media and you should say things which people should believe तो निशिव रूप से एक बात दिमाप में रखने ये दिख़ड काम है मगर फिर भी अगर आप अपने दल को समझते हैं मैं पिछले लगभग 2007, लगभग 4 साल पूरा होने जा रहा है मैं पार्टी का परवक्ता हूँ और मैं आपको बताऊँ विश्वास कीजिए कि एक घटना आज तक नहीं हुई जिसमें पार्टी ने मुझको ये कहा हो कि तुम ने जो कहा है वो गलत किया अगर आप अपने दल को समझते हैं और अपने दल को समझने की बात है अगर हमारे भी किसी व्यक्ती ने कोई गलत काम किया है और तो उसको सुईकार करना और उसको कहना कि हम सुधार की कारवाई करेंगे मनुष देवता नहीं होता है जो राजनेता हैं ये देवता नहीं है ये आस्पांस उत्रे हुए लोग नहीं है इनको जनता में इस देश की चुना है अच्छे भी हैं जनता किसे चुन्यक के बाफ में कभी धोखा भी होता है तो अगर उनसे कुछ गलती हुई है हमारे पार्टी की लोग है उनको ये करना हमारा करतब है लेकिन एक हद तक अगर लगेगा कि ये पार्टी के से अज़ित हो रहा है ये देश के हितमे नहीं है तो कोई a spokesperson अगर वो सही a spokesperson है और basically आपकी जिम्मेदारी पार्टी से है पार्टी के सासाथ इस देश से हम इस देश के नादरिक है और ऐसा कोई बात आप ऐसे किसी व्यक्ती को делать करने जा रहे हो जिससे देश के को कोई गाटा होता है तो उसमें अपना भी भी एक निश्चित रूप से इस्तावाल करें शेकल जी यहाँ थोड़ी थोड़ी अगर आप हम खुलके बात करें क्योंकि डिसकस आप करते हो बहुत सारे क्योंकि आपोजिशन पार्टी की बीजिस फॉक्स परसन उनके साथ या तो मीड के साथ भी बात करते हैं मुझे यहां पूछना है एक परसनल बात जब भी फोन आता होगा कोई भी मीडिया हॉस से शाइल जी आजाईए इस मामले पर या तो हमारी टीम है मैं पहुंचा देता हूं और भी वैन है आप इस बात करनी है पहला सवाल आता होगा सामने कौन है क्या लगता है किसके साथ हेल्धी डिबेट करने में अपोजिशन पार्टी का ऐसा कौन सा स्पोक्स परसन है ऐसा लीडर है जिसके साथ हेल्धी डिसक्रशन करने में शकेल जी को खुद को भी कहीं मजात है आदेखे मेरा संबंद बिहार राजी से है और जो मुख विरोधी दल है भाजपा उसके दो स्पोक्स परसन विरोधी डल में विधायक भी के तो हमारा आपस में रहपो है लेकिन जब हम जाते हैं तीवी चैनलों में डिसकुशन के लिए या कहीं पत्रकार वारता में तो हम अपने अपनी पार्टी का परतिनित करते हैं और एक बात का ख्या जब दूर रखते हैं वो भी रखते हैं और हम लोग को भी और रखना चाहिए ये मरियादा है जनतंत्की की एक लेवल से नीचे कोई बहस नहीं होनी चाहिए व्यक्तिकत इनसान में कब्जूरी होती है लेकिन अगर हम नीतियों और सिधानतों की बात करते हैं उस वक्त एक दूसरे को नीचा दिखाने या उंचा करने के लिए नहीं करते हैं डिबेट करते हैं कि हम जो भूल रहे हैं मैं जानता हूँ कि मारे बिरोदी दल के स्पोक्सपसन है ये कन्विंस नहीं होंगे और ये सुईकार नहीं करेंगे ये बात मैं भी जानता हूँ वो भी जान है और हम लोग उसी का ख्यान लगते हैं और निश्चित रूप से कमफर्ट लेवल मेरा सभी एक तरह से स्पोक्सपर्सन के साथ ठीक है घ्राजनिती में रहने के कारण व्यक्तिकत रूप से उनसे इंटरेक्शन होता है लेकिन चुके मुख भी पक्छी दल होने की वज़े से भाजपा के जो परवक्तागन है उनसे मेरा रहना पूँचा है शाकिल जी क्रिकेट में कई एक दो गिने चुने बैट्समेन होते हैं जिनके सामने शायद बाउंसर डाल दो कोई भी जगा पे स्पीन के लिए आप बॉल को पीच करें लेकिन उस बैट्समेन को बीट करना य हम उनसे मौत्का सो दागा और बाउंसर डाल दिया बहुत सारी जुजात की योजनाओ को के एक करीपोर्ट की कोशिश के एसाइटी के बाद दूने की कोशिश की लेकिन दरेंदर UAमादी कажи कि किक पकड़ में नहीं आते क्या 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 क old you feel your you are going to accept he is a mass leader or he is a gimmick. This is all gimmick. और समाज को बाट के, घरना पहला के, राजनीती कभी अच्छी नहीं होती है और कभी लंबी नहीं होती है. देखिये, अंग्रेजों ने अठारशो संतावन के बाद से, जब उनको बहुत परिशानी हुई, उस अठारशो संतावन की करांटी को दवाने में, और वो करांटी ऐसी थी कि सबसे बूढ़े, और सबसे कमजोर मगलबाशा बहादूर साज़ाफर के हाथ में वो करांटी थी. तो अंग्रेजों ने जब ये वेचना की कि क्या मामला क्या है, तो हुआ कि क्यों एतनी परिशानी हुई हमको दवाने में, तो हुआ कि पूरा भारत भावनात्मक तौर से, इंदू, मुस्लिम, सी, किजाई, अगरे, बिचरे, गलिद, सब मिल के आपके खिलाफ हो गए थे, तो अंग्रेजों ने एक डिवाइड और रूल की पॉलिसी अखिया की, और उसका फाइदा हुआ अंग्रेजों को, कि उनीस सो साइटालिस से लेके, अठारा सो साइटावन से लेके, उनीस सो साइटालिस तक, नबे सालों तक, उन्होंने इस देश पे आओर साशन कर लिया, लेकिन आज के अगर हमारे कोई मुख मंतरी या परधान मंतरी, डिवाइड और रूल करके पांच-दस साल साशन कर लेते हैं, तो उनको अपने को बहुत तीसमार खाने ही समझना चाहिए, अंग्रेजों को नबे साल के बाद ही सही हिंदुस्तान के लोगों ने, खदर के इस मुल्क से अलग कर दिया, जो डिवाइड डूल करने वाले लोग हैं, वो बहुत जादे दिन नहीं चलना है, लेकिन ये अर्गुमेंट कही बार कही कॉंग्रेस ही दिगजों ने कर दी, लेकिन गुजरात की जनता के मेरे इस अब से जो प्यार मिल रहा है उनको, क्योंकि रिजल्ट दिखा रहा है, शाइद ये बात गले नहीं उतरती, क्या क्या मांतरी, इसको आप कॉंग्रेस की फैलियर संझेंगे, ने, ने, एक तिल तैन येर्स, ये उनको ब्रोकन अनी सिंगल पीलर, ने, इन गुजरात, गुजरात में वेल्ट ते लिजुरात में लोगसभाचुनाओं में हमारे इस ब्रिजल्ट हुए है, विधान सभाव में भी कुछ सीटें बढ़ी हैं मगर उतनी नहीं बढ़ी हैं जतनी बढ़नी चाहिए और ये बास सही है कि जो गुजरात में लोगों को बाटा गया उसका भी फाइदा उनको कुआ है लेकिन मैंने यही कहा कि अंग्रेश 90 साल तक भी भावनात्मक रूप से बाटके इस देश पे परमानेट शाहसर नहीं कर सके उनको जाना पड़ा तो डिवाइट रूट करने वालों को आज नकल जाना पड़ेगा देर उसी दिल तक आए आप पेट करते उस 15 अगस्त की जनता को बताते रहेंगे कि यह और क्या हो रहा है अज भी भी सर्वे आया है कि गुजरात में हिंदुस्तान में जीनराजों में सबसे जाद अकुपोशन है बच्चों का वो इसी गुजरात में है वाइबरेंट गुजरात के नाम पे आप M.O.U. लाखों करोर के साइन कर लेते हैं और एक पैसा नहीं आता है तो गुजरात की जनता को एक तरह से गुमराह करने की कोशिश है और जनता बहुत दिन तक गुमराह नहीं हो सकती है भादना में, नाराज़गी में, किसी किसी नारे पे कॉंग्रेस के कई गुजरात के प्रदेश के नेता भी इनकी आभा में आ गए कभी ऐसा भी रिपोर्ट आपको मिला होगा कि बहुत सारे इंप्रेस भी है तेर अर सो मैनी लेडर्स इं गुजरात कॉंग्रेस इंप्रेस्ट भाय मिश्टर नरेंदर मोदी वो भी शाद इंफ्लिएंस में आ गया नहीं मुझको इस बात से सचाहिन है मोदी जी जब अपने लोगों को इंफ्लिएंस नहीं कर पाए इंडिये के पारटनर है नितीश कुमार और नितीश कुमार ने एक बात नहीं हर दफ़ा जब भी बिहार में चुनाओं होता है नरंदरमोधी को बैन लगाते हैं ना वो लोक सभाचुनाओं में उनको जाने दिया नरंदरमोधी जी को और न विधान सभाचुनाओं में जाने दिया और भाजपा ने शर्म का गोड पीके इस बात को राश्टे ने तुरुत ने भाज़ पा के माना और नरेंद मोदी जी पर बैन लगाया कि आप नहीं जा सकते हैं नतिश कुमार ने साफ कर लिया कि अगर नरेंद मोदी आएंगे उनके तस्वीर के साथ फोटो खेश्वाने पर दावत दी हुई दावत कैंसिल करें तैंक्यू अरी मैश शागिल जी हम चाहते हैं कि ये स्माइल सदा बरकरार रहे तैंक्यू अरी मैश नर्शक मिरो आती खास मुलाकात डॉक्टर शागिल हमार जी साधनी वरी मरी शू नेक्स्ट एभी सोड में एक नवा आती थी साथे तैंसुरे जाप्षा नमस्कार देंक्यू रिमें थैंक्स लॉट